दोस्तों नमस्कार। बहुत खुशी की बात है कि आज दीपावली के दिन, ये तो 24 अक्टूबर 2022 है, मैं बैठा हूँ आदरणीय श्रीमान सारंग देव साहब के साथ, S.S. Sarangdevot, कुलपति राजस्थान विद्यापीठ। क्योंकि मैंने तो आते ही इनके चरण स्पर्श कर लिए, आशीर्वाद ले लिया और फिर भाभी साहब का भी आशीर्वाद मैंने ले लिया। Dr. Renu ji Rathore, आ, मुझे मालूम है कि ये बीएन कॉलेज में प्रिंसिपल है और आपको तो सभी पूरी, अब तो पूरा दुनिया जानती है, वैसा वर्ल्ड जानता है। और आपकी हिम्मत से, आपके दिमाग से आपने राजस्थान विद्यापीठ को बहुत ऊंचाइयों पे पहुंचा दिया है। कभी हम सिंपल सा नाम लेते थे, कभी क्या है राजस्थान विद्यापीठ, श्रमजीवी कॉलेज, लेकिन आज इसी राजस्थान विद्यापीठ में सिर्फ सारंगदेवोत की आईक्यू से, क्योंकि आपको कर्नल की उपाधि भी मिली हुई है, हम सब लोग जानते हैं। आदरणीय भाई साहब, आशीर्वाद स्वरूप सबसे पहले तो दीपावली की शुभकामना पे दो शब्द कहें।
सर, आपका मैं चौगाली साहब का बहुत ही आभार व्यक्त करता हूँ मेवाड़ केबल का कि वास्तव में आपका जो केबल जो एक चैनल है वो हर खुशियाँ हर तरह से हर घर घर ले जाता है और हर व्यक्ति की भावनाओं को व्यक्त करने का एक अवसर देता है। तो मुझे आज आपने एक अवसर दिया है दीपावली की इस पावन पर्व पे कि मैं हमारे उदयपुर वासियों, हमारे देशवासियों के कुछ दो शब्द कहूँ। तो मेरा इस पर्व पर एक ही बात है कि सभी को सुख, समृद्धि, यश, वैभव मिले, क्योंकि दीपावली का एक प्रकाश का पर्व है और जहाँ प्रकाश है वहाँ हम प्रकाश की वंदना करते हैं, जहाँ प्रकाश है वहाँ सत्य है, वहाँ तप है, दया है, क्षमा है। देखिए आप जब दीपक आता सामने और दीपक में जब प्रकाश जलता है तो सबसे पहले तो ये है कि प्रकाश है तो सत्य है, क्योंकि सूर्य है तो ये शाश्वत सत्य है। और उसके बाद जो दीपक में जो तेल होता है, घी होता है, वो तप है। और जो बाती है वो एक दया का प्रतीक है। और जो उसकी शिखा जो लो निकलती है वो क्षमा है। तो जब हम तम अंधकार की बात करते हैं तो ये तो दीपक में है, लेकिन ऐसा हमारे व्यक्तियों में भी हो सकता है। और हम व्यक्तियों को भी सत्य, तप, दया और क्षमा, इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए हमारे अंदर जो विकार हैं, हमारे अंदर जो अंधकार हैं, क्यों महात्मा बुद्ध ने बात कही अप दीपो भव, हमारी पहले अंतरात्मा को जागृत करें, हमारे अंदर का जो दीपक है उसको जगाएँ और जब अंदर का दीपक जगेगा तो आज जिस तरह से हमें ज़रूरत है कि हम किस तरह से हमारे देश में जो वातावरण है, हम किस तरह से सौहार्दपूर्ण वातावरण तैयार करें, कैसे भाईचारा हो, कैसे हर व्यक्ति में करुणा का दीपक जले, प्रेम का दीपक जले। क्योंकि आप देखिए आज हम लाभ के लिए, दीपक के लिए हम सभी आज दीपावली है तो धनवर्षा की बात करते हैं। धनवर्षा होनी चाहिए, लेकिन धनवर्षा ऐसी हो जो सत्य से हो, जो हमारा किसी तरह से भ्रष्टाचार से न हो, कोई कदाचार नहीं हो। हम अनेकानेक अग हम सर्वे भवन्तु सुखिनः की बात करेंगे, सभी को साथ लेके बात करेंगे। तो इस दीपावली के पर्व पे मैं एक यही कहना चाहूँगा कि हम सभी एक दूसरे के साथ रहें और हमारे जो सनातन मूल्य है, हमारी जो संस्कृति है, हमारी जो सभ्यता है कि हम कोई भी काम करें वो ऐसा काम करें जो हमारी, हमारे जो आर्ष ग्रंथों में लिखा हुआ है कि आप जो भी कमाएं, वो कर्म की बात हो चाहे वो किसी लाभ की बात हो, लेकिन वो बहुत ही पवित्रता की शुचिता के साथ कमाएं। और उसे भी कहते हैं कि आप अच्छा धन कमाते हैं, वही आप, आपको वैभव बढ़ता है, तो वही आपके आगे बढ़ने का मौका देता है। तो मैं इस अवसर पर आप सभी हमारे विशेष रूप से उदयपुर वासियों को बहुत बहुत बधाई प्रेषित करता हूँ इस दीपक के पर्व पर, क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बाद एक बहुत बड़ा दो ढाई साल बाद एक अवसर मिला है। हम बहुत ही अपनत्व के साथ, आत्मीयता के साथ दीपावली को मनाएं और एक दूसरे के साथ रहें।
दोस्तों, जैसे कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, हमारे राजस्थान विद्यापीठ के कुलपति S.S. Sarangdevot साहब से बात कर रहा हूँ। इनसे फिर बात करूँगा थोड़ी देर बाद। पहले मैं बात कर लेता हूँ आदरणीय भाभी जी Renu Rathore से। भाभी जी, आप भी प्रिंसिपल हैं बीएन कॉलेज में, सभी शिक्षाविद हो आप और लोगों को अब शिक्षा बांट रहे हो, क्योंकि शिक्षा आज के युग में बहुत ज़रूरी है, वरना तो सब जानते हैं कि अफगा-, अफगानिस्तान में सारे अनाड़ी बर्बाद कर रहे हैं वर्ल्ड को। तो शिक्षा होगी तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। अब इतने सेवा भावी आदमी, हम तो चाहते हैं कि क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि मैं आपसे तो, मैं तो कम परिचित हूँ, इसलिए आप भी दो शब्द आशीर्वाद स्वरूप कहें। और भाई साहब इतना समय देता है जन सेवा में, क्या आपको परेशानी नहीं आती कि ये क्या मामला है इतना?
सबसे पहले मैं उदयपुर वासियों को दीपावली के उत्सव की बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगी और जो हमारा ये नया साल है आप सबके लिए खुशियों से भरा रहे, यही मेरी कामना है। जैसा कि आपने पूछा कि सारंगदेव साहब को, तो एक तरह से सारंगदेव साहब ने जब से 2001 से डायरेक्टर बने हैं विद्यापीठ में कंप्यूटर विभाग के, तब से इन्होंने घर की तरफ से बिल्कुल मेरे ऊपर छोड़ रखा है और पूरा समय ये विद्यापीठ के लिए लगे रहते हैं। और मैंने इतने साल में ये देखा है कि जिस तरह से एक घर का मुखिया हर तरह की चिंता करता है कि कैसे मतलब इतनी जो सैलरी हो गई है तो इसका हम कैसे चुका पाएंगे, और सेवन्थ पे भी इनको मिलना चाहिए और सेवन्थ पे देने के बाद भी यदि कमी हो रही है तो किस तरह से नए कोर्सेज खोल कर हम इनके कर्मचारियों के लिए, क्योंकि कर्मचारियों से ही संस्था है, तो इसके लिए सारंगदेव साहब हमेशा लगे रहते हैं। और मैंने घर से पूरा इनको फ्री कर रखा है, सारा घर का और ये सारा काम मैं संभालती हूँ, क्योंकि ये पूरे तन मन धन से अपने विद्यापीठ के लिए ही लगे रहते हैं।
आप अभी बीएन कॉलेज में भी प्रिंसिपल हैं, उसके बारे में कुछ बताइए।
जी सर। हाँ, तो हमारी जो संस्था है वो सौ साल पुरानी है और ये वर्ष हमारे लिए बहुत ही बड़ा वर्ष है, क्योंकि हम शताब्दी वर्ष में प्रवेश कर रहे हैं और मतलब कर चुके हैं।
बी बीएन
हाँ, बीएन संस्थान का शताब्दी महोत्सव है और हम पूरे साल बहुत से कार्यक्रम मना रहे हैं। मेरा जो कॉलेज है सबसे बड़ा कॉलेज है, सबसे पुराना कॉलेज जो है वो मेरा कॉलेज ही है और हम लगे हुए हैं कि किस तरह से हम इस वर्ष को बहुत ही उत्साह के साथ और बड़े लेवल पे मनाएं और मना रहे हैं। और ये जो जनवरी है लास्ट में जो हमारा महोत्सव है बहुत भव्यता से मनेगा, ये मेरी कामना है।
भाभी जी एक प्रश्न पूछ लूँ यही मजाक में, क्योंकि बीएन कॉलेज भी यूनिवर्सिटी है, इधर सारंगदेव साहब राजस्थान विद्यापीठ, आप भी अपनी यूनिवर्सिटी को ऊंची लगाने में लगे हुए हैं, तो कोई कंपटीशन नहीं होता क्या कभी?
होता है ना सर, कंपटीशन तो नेचुरली होता है, पर सर की चूँकि बीएन संस्था एक मात्र संस्था है तो सर का झुकाव हमेशा बीएन की तरफ भी रहता है। तो कभी हमें ये वाली भावना नहीं आई सर की, क्योंकि सर ये भी चाहते हैं कि जैसा मेरा विद्यापीठ बढ़े वैसा बीएन भी बढ़े, क्योंकि ये इनकी मातृ संस्था है। तो जहाँ मातृ संस्था होती है उसका भी एक लगाव रहता है। तो ये।
आदरणीय डॉक्टर रेणु भाभी जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। आदरणीय साहब, क्योंकि अब तो राजस्थान विद्यापीठ में कई सारी और भी वो क्या बोलते हैं, क्योंकि मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन कई तरह की, जैसे कि कोई कहते हैं कि मेडिकल कॉलेज में उसमें आ गया, कई सारे, तो उसके बारे में बताया, क्योंकि मेडिकल कॉलेज भी उसके बारे में और, और क्या क्या है।
सर देखिए आपकी एक तो आप हमारे पढ़े लिखे, आपका जो अनुभव है बहुत ही बड़ा अनुभव है और जिस तरह से आपने अपने आप को इस शहर के लिए स्थापित किया, प्रस्तावित किया है, आप वंदनीय है। दूसरी बात है कि आपने फरमाया कि विद्यापीठ, देखिए आपकी हमारे जो फाउंडर मनीषी पंडित जनार्दन नागर साहब, उन्होंने उन्होंने दो बातें बहुत ही वो सीरियस लेते थे। एक तो उनका था कि सभी में शिक्षा का प्रसार प्रचार हो और दूसरा सभी स्वस्थ रहें।
तो हमारा उन्नीस सौ सैंतीस में जो विद्यापीठ स्थापित हुआ था तो एक बहुत ही अभाव में निकला। जनबई खुद उनके समय में चाहते थे कि कोई ऐसा हम स्वास्थ्य की भी कुछ सेवा कर पाएँ, लेकिन वो समय बहुत बड़ा कठिन समय था। और वो जनू भाई ने हमारे एक बेसिक जो स्ट्रक्चर है, देखिए आप आज हम ज़मीन लेके भूमि लेके कोई काम करें तो बड़ा टफ है, लेकिन जनू भाई ने सौ से ज़्यादा एकड़ ज़मीन पहले से रख रखी और हमारे पास चूँकि ज़मीन है, सब कुछ है, तो केवल संसाधन कुछ फाइनेंशियली और हम कुछ ठीक ठाक कर रहे हैं। अभी हमारे अच्छे से नए नए कोर्सेज हैं तो हमारा कुछ फंड भी था, तो हमने करीब सौ बेड का एक हॉस्पिटल तैयार कर चुका है जिसका हमें प्रस्तावित फोर हंड्रेड है। और अभी आप देखिए कि बहुत जल्दी हम बहुत ही एक बारह आई सी बेड का कर रहे हैं और उसके साथ ही एक अत्याधुनिक जो ऑपरेशन थिएटर है वो तैयार कर रहे हैं। तो एक पूरा मतलब कह सकते हैं कि बेसिक जो एक रिक्वायरमेंट होती है उससे सुसज्जित जो इक्विपमेंट्स हैं उस सबको करते हुए मेरे ख्याल से कम मोस्ट प्रोबेबली दिसंबर से इसको लोकार्पण कर देंगे। हालांकि बिल्डिंग तैयार हुए करीब साल डेढ़ साल हो गया, लेकिन कोविड था, उसके बाद हमें कुछ हम इसको थोड़ा सा एक अच्छा ढंग से, ताकि पहली शुरुआत ही ऐसी हो कि लोगों का एक विश्वास जमे कि यहाँ सभी सुविधाएं साधन हैं, यदि कोई मरीज़ आता है तो उनको कोई खतरा नहीं रहेगा। हम करीब आठ क्वार्टर्स हमारे वहाँ डॉक्टर्स का रेजिडेंशियल कर रहे हैं ताकि ट्वेंटी फोर आवर्स डॉक्टर्स वहाँ रहें। और एक बहुत ही एक जनसेवा होगी, क्योंकि डबोक के परिसर में जो बन रहा है, डबोक के एक पूरा एक जंक्शन है, वहाँ देखिए आप तीनों चारों तरफ से उधर मावली आ गया, वल्लभ नगर आ गया है, सभी तरफ से लोग आते हैं और उधर से एमपी से भी लोग आते हैं। जहाँ तक मेरी प्राचार्य आर एन टी से बात हुई है तो वो भी ये चाह रहे हैं कि हम अगर आप शुरू करेंगे तो उसके बाद हम आपस में एम ओ यू कर लेंगे और उसके आधार पे उनके कुछ डॉक्टर्स, हमारे जो आर एन टी के डॉक्टर्स हैं वो भी हमारे कुछ वो सहायता करेंगे। तो एक बहुत ही अच्छे निष्णात डॉक्टर शुरू में बैठेंगे तो हमें एक बहुत बड़ा एक, एक संबल मिलेगा और अच्छी जनसेवा कर पाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि सारंगदेव साहब का नेचर ही व्यवहारिक है, जिसको नहीं कहते हम हमारी देसी भाषा में कि यारबाज, याराना। तो आपके सभी मित्र हैं, कई सारे, मान लो कि जितेंद्र जी आंचलिया डीवाईएसपी भी आपके मित्र हैं, लाल सिंह जी झाला भी आपके मित्र हैं, गुलाब चंद जी कटारे भी मित्र हैं, और चाहे डॉक्टर पोसवाल साहब हो, चाहे मतलब हजारों सैकड़ों, लेकिन क्या कि जो जो जहाँ जुड़े हुए हैं, जैसे मान लो मान लो मैं भी हूँ, केबल चलाता हूँ, लेकिन मैं भी आपका कायल हूँ, इसलिए आपके पास इंटरव्यू लेने आ गया। तो सेम उसी तरह से जो डॉक्टर सुमन है हमारे एम बी चिकित्सालय के, तो जैसा कि साहब बता रहे हैं कि अच्छे व्यक्ति को, अच्छे व्यक्ति को, अच्छी संस्था को हर कोई सपोर्ट करता है।
ये तो एक व्यक्ति है, हो सकता है कल पूरा राजस्थान सरकार आपको सपोर्ट करे, पूरी भारत सरकार सपोर्ट करे, और भी कोई ऐसी कोई बात हो तो आप बतावें इसमें क्या भारत सरकार और जुड़ सकती है कोई, क्योंकि आजकल के तो कई सारे फंड होते हैं जो जनता को या स्टूडेंट को फ़ायदा हो सकता है।
देखिए आपकी अभी ठीक है, जनुभाई के आशीर्वाद से संस्था ठीक चल रही है, लेकिन मेरा सोचना है कि इसको राष्ट्रीय स्तर की एक संस्था बना लेंगे और मेरा प्रयास भी है। और जो केंद्र में कुछ जो अच्छे कदावर जो हैं पॉलिटिशियंस, उनसे भी मेरी बातचीत हुई है, तो वो क्या आप पूरा एक ऐसा आधार तय कर लें, एक अच्छी क्वालिटी एक्सीलेंसी स्थापित करें। तो मेरा एक मन की इच्छा है और वो संस्था के हित में भी है और जनुभाई की संस्था हमेशा चलती रहे, इसलिए ज़रूरी है कि इसको एक नेशनल रेप्यूट की संस्था घोषित की जाए और ये होने के बाद इसका सभी जो खर्चा है वो केंद्र सरकार देगी। जहाँ तक राजस्थान सरकार का है तो राजस्थान सरकार की अभी अनेकानेक योजनाएँ हैं और उन सभी योजनाओं को हम जब से शुरू करेंगे तो हम बिल्कुल उसको अपनाएंगे, तो उससे हमें फाइनेंशियल बेनिफिट होगा और जनता की हम अच्छी सेवा करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय सारंगदेव साहब का, कारण कि जिस निष्ठा से, जिस त्याग से आप अपनी संस्था में काम कर रहे हैं, दोस्तों चाहे वो एक किसान भी होता है, ढंग से खेती करता है, मेहनत करता है, खुदाई करता है, पानी डालता है, तो वो फसल बहुत ऊंची उठती है। तो सेम आप भी अपने इस संस्था को बहुत आगे ले जा रहे हैं। बस हमारी तो बहुत शुभकामना है, क्योंकि जिस तरह का ये प्रयास है कि भारत सरकार में हमारी इस जनार्दन नागर विश्वविद्यालय राजस्थान विद्यापीठ का नाम होगा पूरे भारत में, तो ये तो गौरव की बात है भाई साहब, आपके कारण गौरव है।
नहीं, और इसमें मैं इसमें अपन सभी मैं उदयपुर शहरवासियों को भी बहुत ही आभार व्यक्त करता हूँ, क्योंकि जनूबी की संस्था तो हर एक व्यक्ति को उससे लगाव है। तो शुरू में सबको बड़ा एक लग रहा था कि ये संस्था कहीं इधर उधर नहीं हो जाए, लेकिन धीरे धीरे लोगों ने मेरे में विश्वास व्यक्त किया और मैं उन सभी का आभारी आभार व्यक्त करता हूँ, आभारी हूँ कि आज उनके आशीर्वाद से, शहरवासियों के आशीर्वाद से, उनके जो ब्लेसिंग्स हैं। देखिए आप काम सभी लोग करते हैं, लेकिन यदि सफलता मिलती है तो किसी आदमी को भ्रम नहीं पालना चाहिए कि मेरे करने से हो रहा है। ये हमारे एक हज़ार कार्यकर्ता है, उनके परिवार वालों की, उनकी स्वयं की और इस शहर के सब जो प्रभुजन हैं, जो सभी लोग विद्यापीठ से जो सरोकार रखते हैं, उन सभी का आशीर्वाद है कि हम छोटा सा काम करते हैं लेकिन सफल होते हैं और उससे हमें वाहवाही मिलती है। और वाहवाही में जो मिलता है, देखिए आप जंगल में मोर नाचा किसने दे, किसने देखा, लेकिन आप जिस से मीडिया के माध्यम से हमें कवर करते हैं, हमें माइलेज मिलता है, तो मेरे पास कोई शब्द नहीं इसके लिए। मैं आपको भी एक एक मानूंगा कि आप भी हमारे लिए स्तंभ है विद्यापीठ के लिए, बहुत अच्छा काम, हमारे छोटे काम को भी आप बहुत अच्छी तरह से आप व्यक्त करते हैं जनता के सामने।
नहीं, छोटा काम नहीं, बहुत बड़ा काम है साहब। ये तो इतनी बात कह रहे थे हमारे लिए, हमारा भी उत्साह बढ़ता है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका भाभी जी, आपको भी प्रणाम, शुभकामनाएं दिवाली की एक बार।
बहुत बहुत आभार, thank you आपका बहुत।
जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.